दोस्तों, बिहार में beltron से जितने भी कर्मचारी कार्य कर रहे हैं तो चरमबंद आंदोलन का जो है डेट अनाउंस कर दी गई है। आप लोग को जानकारी के मुताबिक बता दूं कि 8 अक्टूबर 2023 को beltron के जितने भी कर्मचारी आउटसोर्सिंग कर्मचारी है, data entry operator, stenographer, IT boy, IT girl, Bihar में गर्दनिया बाग पटना में आंदोलन दिए थे। एक दिवसीय आंदोलन देकर सरकार को चेतावनी दी गई थी कि जो भी आउटसोर्सिंग कर्मचारी है इन सबको सेवा समायोजन किया जाए और इन सबको स्थान दिया जाए, सरकारी कर्मी का दर्जा दिया जाए। इसके लेकर जो है 8 अक्टूबर 2023 को आंदोलन दिए थे। उसके बाद सरकार अभी तक इन सब की मांगों पर कोई भी विचार नहीं किया है। तो सभी कर्मचारी ने फिर से एक बार आंदोलन करने जा रही है। 5 नवंबर 2023 आगामी कल न परसों 5 नवंबर 2023 को एक दिवसीय धरना प्रदर्शन फिर से देने जा रही है। सचिवालय घेराव सहित काला बिल्ला आंदोलन करने का डेट अनाउंसमेंट की गई है। यहाँ पे आप लोग देख लेंगे 6 नवंबर 2023 से 11 नवंबर तक काला बिल्ला लगाकर अपने संबंधित विभाग कार्यालय में कार्य कर सरकार के समक्ष अपना विरोध दर्ज करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 5 नवंबर 2023 को जो आंदोलन होने जा रही है सचिवालय घेराव का होने जा रहे हैं। 5 नवंबर 2023 से चरमबंद आंदोलन की शुरुआत करेंगे। को बता दूं, 5 नवंबर 2023 का जो आंदोलन होने जा रही है सचिवालय का घेराव करेंगे। उसके बाद 6 नवंबर से लगातार 11 नवंबर तक काला बिल्ला वहाँ धरना प्रदर्शन करेंगे। एक तरह से आप लोग समझ सकते हैं रोड का पूरा जाम रखेंगे जो भी आउटसोर्सिंग कर्मचारी है, data entry operator, stenographer, IT boy, IT girl. तो आने वाले भविष्य में जो भी अभी नए एवं पुराने होंगे सभी आप लोग ध्यान देंगे और इस आंदोलन में भाग लेंगे जो भी beltron से कार्य कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख लेंगे पेपर कटिंग के माध्यम से भी जानकारी दी गई है और संघ की ओर से भी अनाउंस किया गया है, आप लोग आगे समझ लेंगे। यहाँ पे देखेंगे बिहार राज्य डाटा एंट्री ऑपरेटर संघ की ओर से धरना प्रदर्शन का डेट रखा गया है, दिनांक 5 नवंबर 2023 रविवार। और ये आंदोलन जो होने जा रहे हैं यहाँ पे आप लोग अच्छे से देखेंगे, समय 10 बजे प्रातः, स्थान गर्दनिया बाग सचिवालय हॉल्ट, गर्दनिया थाना, गर्दनिया हॉस्पिटल के निकट, पटना कॉरपोरेशन के पीछे पुराने सचिवालय दक्षिण की ओर। ये जो आंदोलन होने जा रही है 5 नवंबर से आंदोलन होने जा रही है, चरमबंद तरीके से ये आंदोलन होंगे और लगातार जो 11 नवंबर तक ये आंदोलन होने जा रही है। यहाँ पे देखेंगे 6 नवंबर 2023 से 11 नवंबर तक काला बिला लगाकर कार्य करेंगे। 28 से 29 नवंबर को 2 दिवसीय सांकेतिक हड़ताल, अगर सरकार की ओर से कोई ठोस हड़ताल कार्रवाई नहीं होती है। इस, इसमें साफ तौर पे जानकारी दी गई है 5 नवंबर का आंदोलन करेंगे, उसके बाद 6 से लेकर 11 तक आंदोलन करेंगे। उसके बाद भी बिहार सरकार की ओर से कोई निर्णय नहीं आती है तो फिर से 28-29 नवंबर को आंदोलन करेंगे। उसके बाद लगातार जो है ये ऑपरेटर सब आंदोलन करते रहेंगे। तो जो भी अभी बिहार में आउटसोर्सिंग पे कार्य कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कार्य कर रहे हैं, तो आप लोग भी इसमें भाग लेकर इसका सहयोग कर सकते हैं। जो अभी beltron से कार्य कर रहे हैं तो ये तो स्पेशल ही आंदोलन करने जा रहे हैं। Data entry operator, stenographer, IT boy, IT girl, तो इन सब की एक ही मांग है, सेवा समायोजन किया जाए। जो भी अभी थर्ड पार्टी से इन सब की ज्वाइनिंग करवाते हैं और जो भी विभाग में इन सब का अभी नियोजन किया गया वो नियोजन डायरेक्ट जो beltron से नियोजन हो और इन सब का सैलरी से जो जीएसटी कट रहा है वो जीएसटी हटना चाहिए। बस इन सब का एक ही मांग है, सेवा समायोजन, सरकारी स्थान दिया जाए। जो भी कार्यालय से सेवा मुक्त कर देते हैं ये सबको झंझट समाप्त करके जो भी अभी beltron से कार्य कर रहे सरकार इन सबको स्थान दे और कभी भी सेवा मुक्त का झंझट न मिले इन सबको। हमेशा के लिए इन सब का साठ वर्ष का परमानेंट जॉब होना चाहिए, सेवा समायोजन। बस एक ही मांग है जो भी अभी beltron से कार्य कर रहे। तो अनाउंस कर दी गई है, आंदोलन का डेट जो है पाँच नवंबर से चरणबद्ध तरीके से होने जा रही है। तो बिहार में तमाम जितने भी कार्यालय में कार्य कर रहे आउटसोर्सिंग कर्मचारी beltron से हो या कोई अदर डिपार्टमेंट से, अगर आप लोग भी इसका साथ देना चाहते हैं तो आप लोग देकर अपनी मांग जो है सरकार की ओर से बुलंद कर सकते हैं। तो beltron से जितने भी कर्मचारी होंगे तो आप लोग इस आंदोलन में ज़रूर से ज़रूर भाग लेंगे और बड़ी संख्या में आकर बिहार सरकार के खिलाफ अपनी मांग को रख सकते हैं। आगे चुनाव होने वाले उससे पहले उम्मीद है कि आप लोग की सभी मांगें जो है पूरा कर ली जाएगी। तो जो भी अभी beltron से है तो आप लोग ध्यान देंगे और इसे अति आवश्यक समझेंगे। पाँच नवंबर 2023 से महाधरना प्रदर्शन पटना में होने जा रही है। आपको यहाँ पे सभी जानकारी हम दे चुके हैं, और भी कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे आउटसोर्सिंग समाप्त कर सेवा समायोजन करे बिहार। बस आउटसोर्सिंग समाप्त होना चाहिए जो भी है अभी beltron से है। ये जानकारी था आप लोग का पाँच नवंबर 2023 का। और भारी से भारी संख्या में आप लोग पटना पहुंच करके बिहार सरकार को कुर्सी से उखाड़ के फेंक देने का काम करेंगे और अपनी मांग जो है पूरा करेंगे। तो जो भी अभी है आप लोग ध्यान देंगे और इसे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप लोग शेयर करेंगे। सभी data entry operator, stenographer, IT IT girl के साथ जो है शेयर करेंगे जितने भी ग्रुप है, ताकि सभी को ये सूचना मिल सके और आप लोग आंदोलन में भाग ले सके। धन्यवाद।